Hi beautiful angels welcome to divine family Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे और अच्छे से सेलिब्रेट कर रहे होंगे नवरात्रि को। यहाँ पर सेकंड नवरात्रा है तो आज का दिन है ब्रह्मचारिणी माता जी का। तो उनकी तरफ़ से, ब्रह्मचारिणी माँ की तरफ़ से आप लोगों के लिए क्या तीन ब्लेसिंग्स हैं वो हम लोग देखने वाले हैं पहले टैरो से, ऑरिकल से और साथ में फिर हम लोग देखने वाले हैं सैंड रीडिंग से। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। आप मेरे इंग्लिश चैनल को भी चेक कर सकते हो, उसका लिंक जो है इंग्लिश चैनल का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है? तो वहाँ पर भी बहुत सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए, ठीक है? सब्सक्राइब कीजिए। <laughs> तो स्टार्ट करते हैं आज की तीन ब्लेसिंग्स को। सबसे पहले हैं यहाँ पर इम्पेशंस। कुछ चीज़ों के लिए आप, कुछ चीज़ों को रिलीज़ करना चाहते थे कोई, या रिलीज़ करने की ज़रूरत है जो पास्ट की है, ठीक है? लेकिन यहाँ पर क्योंकि आप स्टक थे इसलिए वो भी आप कर नहीं पा रहे थे, ठीक है ना? तो पास्ट को किसी ने होल्ड किया हुआ है यहाँ पर, या आप होल्ड कर रहे हो यहाँ पर, तो और कुछ चीज़ों के लिए आप इम्पेशंस भी हो रहे थे। कुछ पास्ट के एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं, पास्ट की पेनफुल you know emotion से रिलेटेड हो सकती हैं। आज कुछ आपको मेमोरीज भी याद आ सकती हैं पास्ट की, लेकिन कहीं ना कहीं आप अपने आप की हेल्प कर रहे हो और रिलीज़ करने में, ताकि आप इस स्टक एनर्जी से बाहर आ जाओ, क्योंकि बार बार सोच, बार बार आप इन थॉट्स में चले जाते हो, ठीक है, जो आपको यहाँ पे ले जाती हैं फाइव की एनर्जी में, फाइव ऑफ कप की एनर्जी में, जहाँ पर आपको पेन मिली, दर्द मिली और सब आपको आपको आपका भरोसा तोड़ा गया, आपका ट्रस्ट टूटा, ठीक है ना। तो फाइनली आप आप रिलीज़ कर पाओगे, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है यहाँ पर। कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है या आप चेंज लेके आ रहे हो। आप कोई वर्कशॉप हो सकती है, कोई लर्निंग हो सकती है, कुछ ना कोई एक्शन हो सकता है आपका, कुछ ना कुछ आप ऐसा ले रहे हो जो आपको हेल्प कर रहा है पास्ट को रिलीज़ करने में, ठीक है, कोड्स को कट करने में यहाँ पर। तो कुछ ना कुछ ऐसी है चीज़ें जो पास्ट की हैं और फाइनली आप उनको रिलीज़ कर रहे हो, जिस वजह से आपका ये व्हील जो है घूमने वाला है और आप पास्ट की स्टकनेस में से, पास्ट की मेमोरी में से बाहर निकल आओगे, आगे को मूव करोगे, बेटर लाइफ दोगे अपने आप को। टेन की एनर्जी, टेन से जो है साइकिल ख़त्म, एक पुराना साइकिल ख़त्म, एक नई नई ऊर्जा में जा रहे हो आप, ठीक है। तो इस नवरात्रि वैसे भी जो हाई वाइब्रेशन है आपको हेल्प करेगी। तो इस समय में जो भी कोई आप नया काम शुरू कर रहे हो या किसी भी तरह की चेंज आप ला सको खुद, जैसे चाहे अफर्मेशन आप यूज़ कर रहे हो, आप आ, कुछ भी ऐसा आ, इस एनर्जी को यूज़ कर रहे हो अपने आप की लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, तो वो आप यहाँ पर करने वाले हो, जिससे आप कोड्स को कट कर पाओगे पास्ट की। तो ये होगी आपकी ब्लेसिंग यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर आपकी प्रेयर्स सुनी गई हैं, जो भी आपके खट्टे मीठे, ये किसी पर्सन की वजह से भी हो सकते हैं, आपको बहुत sweet and sour you know sour ज़्यादा लग रहे हैं मुझे यहाँ पर। मूवमेंट्स रहे हैं आपके किसी पर्सन के साथ या किसी भी लाइफ के किसी भी हिस्से में अगर स्वीट एंड सावर आपके मूवमेंट्स रहे हैं और आपका ये सोलर प्लेक्सिस चक्रा हर्ट हुआ इम्बैलेंस हो गया, आपका कॉन्फिडेंस लूज हो गया, आप हताश हो गए, लेकिन आप वो इस सिचुएशन में से निकल रहे हो, यहाँ पे हीलिंग है, आप कुछ ना कुछ नया अपना रहे हो, आगे को बढ़ रहे हो, अपने आप को हील कर रहे हो, अपने ऊपर काम कर रहे हो, चाहे स्लोली चल रहे हो लेकिन कर पा रहे हो, किसी ना किसी तरह का एक्शन ले पा रहे हो यहाँ पर। अगर वो पर्सन है तो वो पर्सन वापस आ सकता है जो आपको हेल्प कर सकता है। अगर आप होप हो चुके थे यहाँ पर टेन ऑफ सोर्ड्स में हम लोग अगर ज़्यादा देर रह जाएँ तो होप होने लग जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आप इस सिचुएशन में थे, कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटी, कुछ ना कुछ ऐसी चेंज, कुछ ना कुछ ऐसी हीलिंग अपॉर्चुनिटी जो आपको बाहर निकाल रही है इस टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी से, इस होपलेस एनर्जी से, इस सावर मूवमेंट से, ठीक है। कोई ना कोई आपको डायरेक्शन मिल सकती है चूज करने के लिए, न्यू डायरेक्शन डिवाइन आपकी हेल्प कर रहे हैं, माता रानी आपको डायरेक्शन दे रही है नई चूज करने के लिए जो आपकी पहले से बेटर होगी डायरेक्शन, ठीक है, पहले से बेटर एक्सपीरियंसेस होंगे उसमें, ठीक है। तो हो सकता है कि आपने कुछ ऐसा प्रेयर की, प्रेयर्स भी की हों इस, इस बारे में कि आपको इस एनर्जी से बाहर निकाला जाए। आप थोड़ा सा एग्जॉस्ट फील कर सकते हो, आप टायर्ड फील कर सकते हो कि कहीं ना कहीं यहाँ पे चेंजेस आ रही हैं एनर्जेटिकली आप में, तो आपको थोड़ा आराम भी करने की ज़रूरत है। आराम करने से भी आपको ये नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी या धीरे धीरे काम करने की ज़रूरत है जिससे आप इन चेंजेस को अडॉप्ट कर सको, ठीक है, जिन भी चेंजेस से आप गुजर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पे ब्लेसिंग्स, एक्सेप्टेंस। कुछ ना कुछ ऐसा पास्ट में हुआ जिसको जो आपके अकॉर्डिंग नहीं हुआ जैसे आपने सोचा था, लेकिन अब धीरे धीरे आपने जब जैसे सरेंडर किया, जैसे एक्सेप्ट करना शुरू किया चीज़ों को कि ठीक है, जो भी जो भी लॉस हो गया या जो भी मिसिंग है मेरी लाइफ में से या जो भी ठीक तरह से नहीं चल रहा है, उसको कहीं ना कहीं आपने एक्सेप्ट किया, सरेंडर किया। इस वजह से जो है आपको एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, नई अपॉर्चुनिटी ईश्वर दे रहे हैं। अगेन ये कोई करियर से रिलेटेड हो सकती है, आपकी किसी ना किसी तरह का चेंज, छोटा सा बदलाव लेके आना, छोटा सा कुछ भी ऐसा आपकी हीलिंग से रिलेटेड, आपकी सेहत से, आपकी हेल्थ से रिलेटेड हो सकता है। यहाँ पर अगर आपकी इवन मस्कुलाइन एनर्जी भी एक्टिव नहीं थी यहाँ पर, तो किंग ऑफ वॉन्ड से मस्कुलाइन एनर्जी एक्टिव हो रही है, बैलेंस हो रही है आपकी मस्कुलाइन, मस्कुलाइन जो एनर्जी है, उस वजह से आप फोकस कर पाओगे एस ऑफ पेंटिकल्स। तो कहीं ना कहीं आपका फोकस खो गया क्योंकि आप इस चीज़ में रह गए, अरे ये क्या हो गया, किसी तरह का लॉस हो गया, किसी तरह की चीज़ को आप कोई प्लान किया था आपने, उस अकॉर्डिंग काम नहीं हुआ, ठीक है, आपका समय समय वेस्ट हुआ, लेकिन यहाँ पर आप फोकस कर पाओगे अपने काम पर, जो भी आप कोई काम या एक्शन लेने वाले हो। यहाँ पर आपको मस्कुलिन एनर्जी भी दी जा रही है, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली, बहुत मेहनत के साथ इस उसमें से निकल रहे हो, इस लॉस में से, इस एक्सक्यूज़ मी सैडनेस में से आप निकल पाओगे, ठीक है। तो ये आपकी थर्ड ब्लेसिंग है जो आपको मिल रही है। हम थोड़ा सा अब मैसेजेस देख लेते हैं सैंड रीडिंग से। तो देख लेते हैं अब कि और क्या मैसेजेस हैं आप लोगों के लिए, और अचानक से क्या आ रहा है आपके लिए वो भी देख लेते हैं यहाँ पर। तो चेक करेंगे first of all current energy. बहुत आप कामिंग, बहुत पीसफुल, लेकिन ब्लिस वाली एनर्जी में हो, ठीक है, सेलिब्रेशन वाली एनर्जी में हो, आप इंजॉय भी कर रहे हो और इनर पीस के साथ भी जुड़ रहे हो। काफ़ी सारे एक्शन ले रहे हो जो आपको एक्शन लेने चाहिए राइट now, चाहे वो आपके घर से रिलेटेड हों, अपनी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड हों, अपने करियर से रिलेटेड हों, और काफ़ी सारे एक्शन ले पा रहे हो क्योंकि किंग ऑफ वॉन्ड्स की आपको एनर्जी दी जा रही है, एक्शन वाली, राइट, पैशनेट वाली, कामों को ख़त्म करने वाली, अकम्प्लिश करने वाली एनर्जी आपको मिल रही है। इस वजह से आप ये एक्शन ले पा रहे हो। काफ़ी फायरी एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है, पैशनेट एनर्जी। यहाँ पर आपको पानी ज़्यादा पीना है या आपको प्यास भी ज़्यादा लगेगी क्योंकि फायर एलिमेंट ज़्यादा आपका हाईलाइटेड हो रहा है यहाँ पर आपकी बॉडी में भी, जिस वजह से आपको प्यास ज़्यादा लग सकती है या आपको हाइड्रेट रखने की ज़रूरत है अपनी बॉडी को। और इस वजह से आप आ, मुझे लगता है इस वजह से भी क्योंकि आप बिज़ी बहुत ज़्यादा हो, कॉन्टीन्यूसली कोई ना कोई काम कर रहे हो, इस वजह से आप भूल भी भूल भी जा रहे हो, तो आ, मुझे भी अभी प्यास लग रही है, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पर पानी पीने का आपको ध्यान रखना है, अपने आप को हाइड्रेट रखना है यहाँ पर। आ, किसी के लिए यहाँ पर आ, कोई आपको याद कर रहा है और आपको कोई मैसेज कर सकता है, कॉल भी कर सकता है, ठीक है। I don't know ये कौन है, लेकिन आ, किसी का मैसेज आ सकता है आपको। आप बहुत सुंदर लग रहे हो और बहुत सुंदर भी लगने वाले हो। <laughs> तो ये मैसेज है आपके लिए यहाँ पर।
आप वाइट फ्लावर्स को देख पा रहे हो, वैसे तो यहाँ पर भी है <laughs> वाइट ये रोजेस लेकिन कहीं आप देख पा रहे हो शायद आपने पूजा में या आपके गार्डन में लगे हुए हैं, आप पूजा में यूज़ कर रहे हो वाइट फ्लावर्स को यहाँ पर, जो आप पूजा कर रहे हो नवरात्रि की। हाई वाइब्रेशन में हो, जैसी हाई एनर्जी हाई वाइब्रेशन की एनर्जी एक्शन की एनर्जी आपने पहले कभी नहीं फील की, जो आप अब फील कर पा रहे हो। या बहुत देर से आपने फील नहीं की, क्योंकि शायद आप किसी तरह की स्टक एनर्जी में थे, जो कार्ड्स में भी निकला है राइट आपको या क्लैरिटी नहीं थी आप क्या कर पाएँ, लेकिन राइट now जैसे डिवाइन की इस एनर्जी से, इस स्पीशियस जो ये एनर्जी है नवरात्रों की, बहुत डिवाइन जो एनर्जी है उस वो बहुत आपको हेल्प करेगी यहाँ पे मूवमेंट में चेंज लाने में, ठीक है। करियर से रिलेटेड आप कोई एक्शन ले सकते हो यहाँ पर। एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी कोई अपॉर्चुनिटी हो सकती है आपकी तरफ आ रही है, या कोई आप एक्शन ले रहे हो। किसी तरह के पास्ट की एनर्जी को आप पीछे छोड़ रहे हो, जैसे एक्सेप्टेंस में मैंने आपको बताया कि आप एक्सेप्ट कर रहे हो चीज़ों को कि ओके इट्स ओके जो भी हुआ, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको किसी न किसी तरह के लेसन सीखने को मिले हैं उससे, ठीक है, तो आप वो उन लेसन्स को रख कर बाकी को जाने दे रहे हो, रिलीज़ कर रहे हो यहाँ पे। बहुत अच्छी बात है। वो इसलिए रिलीज़ हो रहा है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इनर स्ट्रेंथ में हो राइट now. रिलीज़ करना बहुत ईजी लग रहा है आपको क्योंकि आप बहुत ज़्यादा पावर में हो राइट now, powerful फील कर रहे हो। जैसे मैंने एक दो दिन पहले भी बोला था, इस नवरात्रि की ये आपको ब्लेसिंग रहेंगी कि आपको आप पावरफुल शक्ति, बहुत ज़्यादा पावरफुल एनर्जी में रहोगे आप, निडर वाली एनर्जी में, किसी भी चैलेंज को एक्सेप्ट करने की, किसी भी चीज़ को रिलीज़ करने की उसमें रहोगे आप, एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी में। बहुत सारे लोग आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, I don't know ये कौन लोग हैं, या आपकी एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा you know खींच रही है इनको, क्योंकि आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा हीलिंग है। You know knight of pentacles की एनर्जी बहुत ज़्यादा हीलिंग, बहुत ज़्यादा आपके जिस तरह से आप कम्युनिकेट करते हो, प्यार से बोलते हो, बात करते हो, उस वो आ, लोगों को हील कर जाती है। आपका सिर्फ प्रेजेंट होना, उनके साथ कनेक्ट करना, हाल चाल पूछना ही बहुत ज़्यादा हीलिंग होता है उनके लिए।
कोई पर्सन हो सकता है जिसके साथ आपको कम्युनिकेट करने की ज़रूरत है यहाँ पर, कोई कम्युनिकेशन आ सकता है आपकी तरफ, और किसी तरह की आ, आपको हेल्प कर सकता है कोई पर्सन, या आप किसी की हेल्प कर रहे हो यहाँ पर। मुझे लगता है कि आप किसी की हेल्प कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है, या हेल्प मांगने आ सकता है कोई यहाँ पर आपसे। बहुत ज़्यादा हम्बल एनर्जी में हो, बहुत ज़्यादा ग्राउंडेड एनर्जी में हो, बहुत ज़्यादा काम, बहुत ज़्यादा पीसफुल, नर्चरिंग, लविंग, केयरिंग, बच्चों के साथ कनेक्ट कर पा रहे हो आप अपने पेट के साथ, और सेल्फ केयर भी कर पा रहे हो। काफ़ी बैलेंस्ड एनर्जी में हो आप, काफ़ी जो feminine, divine feminine, divine masculine energy काफ़ी बैलेंस्ड में है आपकी। एक्शन भी ले पा रहे हो, लेकिन नर्चरिंग एनर्जी में भी हो, खुद के लिए भी और बाकियों के लिए भी। ये जो आप एनर्जी फील कर पा रहे हो, नर्चरिंग वाली, लविंग, केयरिंग वाली एनर्जी, बड़ी कंपैशनेट एनर्जी, ये इसलिए भी है कि कुछ लोग यहाँ पे फॉरगिव कर पा रहे हैं, जो भी पास्ट में हुआ ना, बहुत बहुत अच्छी बात है, रिलीज कर पा रहे हैं। तो जो आप पहले नहीं कर पा रहे थे ना, वो माता रानी आपको हेल्प कर रही हैं उस फॉरगिव करने को लोगों को, यहाँ पर फॉरगिवनेस में आपको हेल्प कर रहे हैं, जिससे आपको और ज़्यादा हीलिंग, नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी चाहिए, वो धीरे धीरे हो रहा है। आप धीरे धीरे रिलीज़ कर रहे हो, धीरे धीरे हील कर रहे हो, धीरे धीरे फॉरगिव कर रहे हो, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हो, नए नए एक्शन ले रहे हो, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ को अपना रहे हो, ठीक है, सोलर प्लेक्सिस को अपने हील कर रहे हो, कॉन्फिडेंस आ रहा है आप में, um, कुछ इस तरह की एनर्जी आ रही है कि मैं कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, इस तरह की पावर भी फील कर पा रहे हो। जो काम पहले आपको थोड़े डिफ़िकल्ट लग रहे थे कि ये कैसे कर पाओगे आप, लेकिन अब आपको वो ऐसी एनर्जी से आप बाहर निकल गए हो, क्योंकि आप में कॉन्फिडेंस आ रहा है और कहीं ना कहीं हीलिंग से आपने वो इनर पावर को पा लिया है जो आपको फोर्स कर रही है कि आप कर सकते हो। इसी वजह से आगे बढ़ना यहाँ पर। अचानक से यहाँ पे आपको कोई फ़ोन कॉल आ सकती है, अचानक से आप बहुत ज़्यादा हैप्पी फील कर सकते हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा एकदम से कोई, जैसे कोई न्यूज़ मिल गई या कोई एकदम से हैप्पी मोमेंट या एकदम से ब्लिस की एनर्जी में चले गए आप, प्रेयर से उठे और एकदम से आपकी एनर्जी शिफ्ट हो गई, राइट। तो कुछ इस तरह की एनर्जी है यहाँ पर।
अचानक से आपको याद आएगा कि पास्ट में या कुछ दिन पहले किसी ने आपको कुछ बोला था और उसका मतलब क्या था, ठीक है ना? तो तो कोई बात है ऐसे स्पिरिट गाइड्स आपका ध्यान दिलवाना चाहते हैं जहाँ पर कि कोई बात आपको बोली गई थी लेकिन शायद आपने उस समय इग्नोर कर दी, ध्यान से सुनी नहीं, उसके बारे में सोचा नहीं और शायद आप अपने कामों में लगे हुए थे, तो अचानक से आपको याद आएगा कि इस बात का मतलब क्या था, ठीक है। कुछ ऐसा मैसेज है यहाँ पर। अचानक से आप बहुत सारे फूलों को देख रहे हो, आ, हो सकता है कि आप पूजा आ, मंदिर में गए हो, वहाँ पे देख रहे हो, या आपको गिफ्ट मिल रहे हैं, खरीद रहे हो, स्टोर में गए हो, या कहीं पे भी देख पा रहे हो आप, वीडियोस में या आपके गार्डन में हैं, ठीक है। बहुत सारे फूल, रियल वाले फूल। <laughs> ओके, आप देखोगे कि हाई वाइब्रेशन की वजह से लोग जो हैं बहुत ज़्यादा आपसे कटे कटे से हैं, ठीक है, क्योंकि शायद उनको ये एनर्जी आपकी हैप्पी ब्लिस वाली एनर्जी, हाई वाइब्रेशन वाली एनर्जी अच्छी नहीं लग रही है। बट ठीक है, आप कुछ सेकंड के लिए सोच सकते हो कि अरे क्यों, आ, लेकिन आप फिर अपने आप को डिस्ट्रैक्ट कर लोगे, वापस से अपने <laughs> अपनी मस्त एनर्जी में आ जाओगे, क्योंकि कहीं ना कहीं अब आपने उस गिल्ट वाली एनर्जी से बाहर निकल आए हो, ठीक है, अब आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप देखोगे कि आ, कुछ लोग, ये सबके साथ मैसेजेस रेजोनेट नहीं होंगे, राइट? तो कुछ लोग जो हैं जो आपको हारता हुआ देखना चाहते थे वो लोग थक गए हैं, ठीक है ना, क्योंकि कहीं ना कहीं आ, माता रानी ने उनको हरा दिया है, आपको प्रोटेक्टेड, आपको प्रोटेक्शन देकर आपको आ, आपको जो प्रोटेक्शन दी है या उनसे उनकी एनर्जी तक आप तक पहुँचने नहीं दिया है। अगर पास्ट में ऐसा कुछ भी हुआ है उससे भी आप हील कर रहे हो, उभर रहे हो यहाँ पर, तो उनको आप हारता हुआ देखोगे उन लोगों को, पर आप अपना मस्त हो, अपना इंजॉय कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर गाइडेंस देख लेते हैं राइट नाउ के लिए गाइडेंस क्या है आपकी, आपके लिए।
यहाँ पर बस शांत रहिए, चुप रहिए, ठीक है ना? शायद आपके लिए स्पिरिट गाइड्स की तरफ से काफ़ी सारे मैसेजेस हैं, ठीक है, वो आप रिसीव कर पाओगे, या किसी सिचुएशन में आपको ना पार्टिसिपेट करने के लिए बोला जा रहा है ताकि आप ऑब्जर्व कर सकें कि सामने वाला क्या कह रहा है, उसका क्या मतलब है, आ, उसकी इंटेंशंस क्या हैं। तो यहाँ पर आ, मुझे वो गाना चैनलाइज हुआ, कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो, <laughs> ठीक है, I am sorry मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है। <laughs> तो यहाँ पर आ, मुझे एकदम से वो गाना चैनल हुआ, तो कहीं ना कहीं कोई सिचुएशन ऐसी हो सकती है आपके लिए। और देख लेते हैं गाइडेंस क्या है आपके लिए। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये समय बहुत अच्छा है न्यू बिगिनिंग्स के लिए, क्योंकि बहुत अच्छी ये समय चल रहा है जब नवरात्रे चल रहे हैं, तो इस समय को यूज़ कीजिए। ज़्यादा ज़्यादा प्लानिंग में मत लगे रहिए, सोचने में मत लगे रहिए, जो भी आपको एक्शन लेना है वो एक्शन ले लीजिए, ठीक है। किंग ऑफ वॉन्ड की एनर्जी, तो हो सकता है कि एस ऑफ पेंटिकल्स की कोई अपॉर्चुनिटी है आपके पास और आप एक्शन लेने के लिए सोच रहे हो, बैठे हुए हो, लेकिन यहाँ पर आपको एक्शन लेना है। लास्ट गाइडेंस देख लेते हैं यहाँ पर। बहुत सारे लोग आपकी ओपिनियन की वजह से आपको अफेक्ट हो सकते हैं, यानी कि आपके अगेंस्ट हो सकते हैं, आप जो बोल रहे हो, बात कर रहे हो। I don't know ये कहाँ पर है, वर्क प्लेस पर भी हो सकता है, आपके फैमिली में, फ्रेंड्स में, कहीं पर भी हो सकता है। आ, लेकिन आपको आ, अपनी लाइफ में अपने अकॉर्डिंग फैसले लेने हैं, डिसीज़न लेने हैं, ठीक है। अपनी ओपिनियंस आपको अपने अकॉर्डिंग चलना है, अपनी इंट्यूशन की कहना मानना है यहाँ पर, ठीक है। आपको ये बोला जा रहा है। कुछ और मैसेजेस निकाल लेते हैं यहाँ पर राइट नाउ के लिए। तो कुछ मैसेज देख लेते हैं यहाँ पर, ये राइट नाउ के लिए है, बाकी तो मैं रीडिंग्स लाती ही रहूँगी, ठीक है ना, जब भी आप इस रीडिंग को देख रहे हो। बस कुछ मैसेज देखेंगे क्योंकि मुझे एकदम से मैसेज मिला ये, तो बस इतने काफ़ी हैं राइट नाउ के लिए। अफर्मेशन लिख, लिखने को बोला जा रहा है आपको, ये रिसेंटली भी निकला था मैसेज, तो कोई विश को फुलफिल हो सकती है आपकी, तो अफर्मेशन लिखिए, ये एनर्जी अवेलेबल है आपके पास। ओके, लोग काफ़ी हंस रहे हैं आपके ऊपर या हंसे हैं पास्ट में, अब ये समय है आपका उनके ऊपर हंसने का, तो क्योंकि ये समय है आपका ग्लो करने का, शाइन करने का, अबंडेंस को एंजॉय करने का, ठीक है। आप फ्री हो चुके हो, किसी भी तरह के black magic, hexes, curses break हो चुकी हैं। आपके एंसेस्टर्स आपको ड्रीम में आ सकते हैं, मिल सकते हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं आपको, और आपको कोई मैसेजेस भी दे सकते हैं यहाँ पर, वो भी मुझे यहाँ पर लग रहा है। सी, ये मैसेज वो लास्ट वाली गाइडेंस दी ना कि हाउ टू से नो, ये आपको सीखना है। उनकी ओपिनियन से, दूसरों की ओपिनियन से इफेक्ट नहीं होना, आप वो कीजिए जो आपको अच्छा लगता है। तो यहाँ पर माता रानी, एंसेस्टर्स, एंजल्स आपके साथ हैं। कंफर्मेशन है माता रानी की कि जहाँ जहाँ आप रहोगे मेरा साया साथ होगा। So don't worry, angels love, don't forget angels love you. तो एंजल्स भी हैं यहाँ पे, एंसेस्टर्स भी हैं, माता रानी की हम लोग ये ब्लेसिंग्स उनकी तरफ से आ रही हैं। तो डिवाइन लव, सेल्फ लव, मैंने आपको बोला है कि आप मस्त हो, ब्लिस में हो, डिवाइन लाइट, डिवाइन लव से जुड़े हुए हो भरपूर। तो अपनी आर्म्स खोल के ये लव को रिसीव कीजिए। आप ये कनेक्ट कर पा रहे हो सोल फैमिली के साथ, अपने बच्चों, पार्टनर के साथ, ठीक है ना। काफ़ी सारा प्यार है यहाँ पर आपके लिए, तो रिसीव कीजिए। तो ये थी आज की reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ऐसे अमेजिंग वीडियोज़ के लिए। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.